हेलो एवरीवन, मैं हूं आशीष कुमार और आप लोग देख रहे हैं Gyan Jyoti Ashish Tutorial पे। तो जैसे कि आज हम लोग जीके का सेशन करने वाले हैं जिसमें कि 25 क्वेश्चंस है, ठीक है। तो मेक श्योर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि जो भी मेरे नए नए वीडियो आएंगे तो आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना टॉपिक हो। लेकिन टॉपिक स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात बोल दूं कि अगर आप लोग मतलब प्रैक्टिस सेट पूरा देखते हैं तो आप लोग का जितना भी मार्क्स आता है 25 क्वेश्चंस में, आप लोग अपना कमेंट करके बता दीजिए कि मेरा 25 में मेरा 23 सही हुआ, 20 सही हुआ, जो भी आपका मार्क्स आया आप लोग कमेंट सेक्शन में बता देना, क्योंकि मैं उससे जान सकूं कि आप लोग कितना कर पा रहे हैं, ठीक है। और एक और बात की अगर आप लोग Instagram पे मुझे फॉलो नहीं किए हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, वहाँ पे भी जाके फॉलो कर सकते हैं। और मेरा WhatsApp group का भी लिंक होगा, वहाँ पे भी आप लोग WhatsApp group में भी ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। और जो भी आप लोग का डाउट होगा ना तो आप लोग कमेंट में पूछो या Instagram पे पूछो या आप लोग WhatsApp group पे पूछो या जैसे ही पूछ लो मेरे से। लेकिन आपको मैथ में प्रॉब्लम हो, जो भी मैं कम्युनिटी में शेयर करता हूँ मैथ को, आप लोग उसको देखो, अगर समझ में नहीं आता फिर से बोलो। मैं सोच रहा हूँ कि देखिए अभी मेरे पास थोड़ा, मैंने उस दिन बोला था कल कि मेरे को अभी 10 से 15 दिन टाइम में अभी नहीं मिलेंगे, मैं 10 से 15 दिन के बाद मैं आपको आप रूपी मैथ को स्टार्ट कर दूंगा। और आप लोग बिल्कुल टेंशन मत लो, मैथ के लिए टेंशन बिल्कुल मत लो। देखिए मैं, मेरा रिस्पॉन्स मुझे है कि आप लोगों के लिए मतलब ये एयरफोर्स नेवी जो भी ये तैयारी करवाना, ये सारा मेरा रिस्पॉन्स है, ठीक है। तो आप लोग उसके लिए टेंशन मत करना, जो भी मैं अभी क्वेश्चंस करवाता हूँ उसको आप धीरे धीरे चलते रहिए और बूंद बूंद करते रहिए और तालाब भर जाएगा आराम से, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चंस में है कि PIN का पूरा नाम क्या है, यानी पिन का पूरा नाम बताना है यहाँ पे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन इस बार MR में आया था, ठीक है। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा सही, ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी सही आंसर, पोस्टल इंडेक्स नंबर होता है पिन का पूरा नाम, ठीक है। उसके बाद देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन टू में है कि सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? महात्मा गांधी ने, ए में है, और बी में है लाला लाजपत राय ने, सी में है लोकमान्य तिलक ने और डी में है गोपाल कृष्ण गोखले ने। तो टू का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सही आंसर, ठीक है। गोपाल कृष्ण गोखले ने सर्वेस्ट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना की थी। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन थर्ड में है कि बिल क्लिंटन, ठीक है, बिल क्लिंटन किस देश के राष्ट्रपति थे? जो बिल क्लिंटन थे वो किस देश के राष्ट्रपति थे? तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन देख लीजिए, रूस के, ब्रिटेन के, फ्रांस के, अमेरिका के, ठीक है। तो बिल क्लिंटन जो थे वो राष्ट्रपति, ये अमेरिका के राष्ट्रपति थे, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही आंसर। उसके बाद देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन फोर में है कि ड्यूस शब्द किस खेल से संबंध है? Hockey, tennis, cricket, basketball. तो फोर का क्या हो जाएगा ऑप्शन, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा ना इसका सही आंसर, टेनिस। जो ड्यूस कप है ये टेनिस से संबंधित है।
उसके बाद देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन फाइव में है कि आंध्र प्रदेश की राजकीय भाषा क्या है। तो देखिए भाषा से भी प्रश्न आपके आ रहे थे हर exam में। एमआर का जो exam हो रहा था ना, उसमें भाषा से तो प्रश्न आपके एक, एक नंबर का बन ही रहा है, ठीक है। तो मैं सोच रहा हूँ कि जितना टॉपिक बाय टॉपिक भाषा से अलग करवाऊँ, ठीक है, जितनी भी भाषाएं होती है उसको कौन सी देश, कौन सी राज्य में कौन सी भाषा बोली जाती है उसको मैं आपको जल्द ही प्रोवाइड करवाने वाला हूँ, ठीक है। तो देख लीजिए आंध्र प्रदेश की राजकीय जो भाषा होती है तो फाइव का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा तेलुगु, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन भी चार है, देख लीजिए मलयालम जो भी है, उड़िया, तो ये चार ऑप्शन है, लेकिन इसका ऑप्शन ए हो जाएगा सही आंसर तेलुगु। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स में है कि नौसेना के सर्वोच्च अधिकारी को क्या कहते हैं। ऑप्शन ए में है कैप्टन, बी में है एडमिरल और सी में विंग कमांडर, डी में है कमांडर। तो इसका सही आंसर आप लोग को कमेंट सेक्शन में बताना है, ठीक है, क्योंकि ये भी अच्छे क्वेश्चन है। नौसेना के सर्वोच्च अधिकारी को क्या कहते हैं, तो आप लोग इसका सही आंसर कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन सेवन में है कि देश का पहला आम चुनाव किस वर्ष संपन्न हुआ। उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ सैंतालीस में, उन्नीस सौ उनचास में, उन्नीस सौ इक्यावन में। तो सेवन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सही आंसर, ठीक है। उन्नीस सौ इक्यावन में देश का पहला आम चुनाव संपन्न हुआ था। उसके बाद देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन एट में है कि कर्क रेखा कितनी डिग्री पर स्थित है। Zero degree, ninety degree, forty five degree, तेईस, तेईस पॉइंट वन बाई टू degree पर। तो एट का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका सही आंसर, तेईस बट्टे तेईस पूर्णांक वन बाई टू डिग्री पर स्थित है कर्क रेखा। उसके बाद देख लीजिए नाइन क्वेश्चंस में है कि यूरेनियम की परमाणु संख्या क्या है। ये आपका साइंस से क्वेश्चंस बन गया है, ठीक है, तो कोई बात नहीं, साइंस करो। तो यूरेनियम की परमाणु संख्या क्या है, तेरह, देखिए thirteen, thirty nine, ninety two, one hundred seven. तो नाइन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सही आंसर, ठीक है। नाइन्टी टू यूरेनियम की संख्या जो परमाणु संख्या है वो नाइन्टी टू है। उसके बाद देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन टेन में है कि बिंब विम्बलडन किस खेल से संबंध है, क्रिकेट, टेनिस, बैडमिंटन, हॉकी। तो टेन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सही आंसर, टेनिस से संबंधित है। उसके बाद देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन इलेवन में है कि द्वितीय विश्व युद्ध किस वर्ष प्रारंभ हुआ, उन्नीस सौ उनचालीस में, उन्नीस सौ पैंतालीस में, उन्नीस सौ चौदह में, उन्नीस सौ छत्तीस में। तो इलेवन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा नहीं, उन्नीस सौ उनचालीस में द्वितीय विश्व युद्ध प्रारंभ हुआ था।
उसके बाद देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेल्व में है कि यूनाइटेड किंग, ठीक है, यूनाइटेड किंगडम का राष्ट्रीय पशु क्या है? पांडा, बाघ, भालू, शेर। तो ट्वेल्व का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सही आंसर, शेर, ठीक है। ट्वेल्व का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, शेर है राष्ट्रीय पशु। उसके बाद देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टीन में है कि सेरा किस देश की संसद की नाम है? Iran, Iraq, Afghanistan, Turkey. तो थर्टीन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा, जो कि अफगानिस्तान का सेरा जो संसद का नाम है वहाँ पे। उसके बाद देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टीन में है कि मझगांव डॉक, ठीक है, मझगांव डॉक किस शहर में स्थित है? मद्रास में, उसके बाद बी में है मुंबई और सी में है कोचीन और डी में है पारादीप। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? फोर्टीन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सही आंसर, ठीक है, मुंबई में हो जाएगा इसका सही आंसर मुंबई। उसके बाद देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्टीन में कि राइडर कप किस खेल से संबंधित है? जो ये प्रश्न है ना, हर एग्जाम में हर बार ये तो मतलब ऐसा होता नहीं है कि आज इस बार आया तो अगले साल नहीं आएगा ये प्रश्न। ये लगता है मुझे कि जितने बार एम आर का एग्जाम एग्जाम होगा ना, वो शायद हर एग्जाम में ये प्रश्न आएगा। तो देखिए राइडर कप जो है वो किस खेल से संबंधित है? पोलो, टेनिस, हॉकी, गोल्फ। तो 15 का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा, गोल्फ खेल से संबंधित है राइडर कप। उसके बाद देख लीजिए 16 नंबर क्वेश्चंस में कि एलएनजी का पूरा नाम क्या है? तो फुल फॉर्म से भी आपके एग्जाम में प्रश्न बन रहे थे, ठीक है। तो 16 का हो जाएगा option number B liquefied natural gas, इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सही आंसर, ठीक है, लिक्विफाइड नेचुरल गैस। उसके बाद देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन 17 में है कि कोई वित्तीय वर्ष किस तारीख को प्रारंभ होता है? एक जनवरी को, एक अप्रैल को, एक मार्च को, इकतीस दिसंबर को। तो 17 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सही आंसर, एक अप्रैल को कोई वित्तीय वर्ष किस मतलब कि मनाया जाता है, ठीक है। उसके बाद देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन 18 में कि पोप का निवास स्थान किस देश में है? पोप का निवास स्थान किस देश में है? Vatican City, Italy, England, Canada. तो 18 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सही आंसर, वेटिकन सिटी। उसके बाद देख लीजिए 19 नंबर क्वेश्चन में है कि भारत किस वर्ष संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य बना? 1945 में, उन्नीस सौ सैंतालीस में, 1948 में, 1950 में। तो देखिए 19 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सही आंसर, 1945 में भारत संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य बन गया था, ठीक है। और एक और चीज़ मैं आपको यहाँ पे बता दे रहा हूँ कि बहुत सारे बच्चे जो मतलब इससे पहले जो एग्जाम मतलब हाल फिलहाल जो एग्जाम हुआ था उसमें बच्चे कहते सर आप ऑप्शन मत पढ़िए। देखिए ऑप्शन पढ़ने से क्या हो रहा है फ़ायदा कि आप सुनेंगे ना तो आपको जो मैं ऑप्शन दूंगा फटाक एकदम एकदम आपके दिमाग में बैठ जाएगा, ये एकदम गारंटी होता है, ठीक है। तो आप लोग ऑप्शन जो भी मैं पढ़ता हूँ तो ध्यान से सुन लीजिएगा, उसके बाद आप अपना आंसर जो भी है चूज करके रख लेना।
उसके बाद देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी में है कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, जिसको हम शॉर्ट में बोलते हैं I S R O, ठीक है, इसका जो मुख्यालय कहाँ है, ठीक है, ऐसे भी क्वेश्चंस बन सकते हैं आपके, I S R O का मुख्यालय कहाँ है, ठीक है। तो यहाँ पे इसका हिंदी है भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन होता है। तो इसका मुख्यालय कहाँ है? तो थुम्बा में, तिरुवनंतपुरम में, और सी में मुंबई में, और डी में बंगलोर में। तो ट्वेंटी का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सही आंसर, बेंगलोर में है, ठीक है, I S R O की मुख्यालय। उसके बाद देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी वन में कि मंज मजलिस किस देश की संसद है? मजलिस किस देश की संसद है? अफगानिस्तान, ईरान, इराक, बांग्लादेश। तो ट्वेंटी वन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सही आंसर, ठीक है, ईरान की मजलिस देश की एक संसद है, वहाँ पे, वहाँ पे नाम है। उसके बाद देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी टू में कि प्रकाशीय तीव्रता की एक एसआई मात्रा क्या हो, यानी इकाई बताना है, लक्स, फ्लक्स, कैंडेला और ल्यूमेन। तो ट्वेंटी टू का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी आंसर हो जाएगा कैंडेला, ठीक है। उसके बाद देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री में कि जगजीवन राम की समाधि स्थल का क्या नाम है? जगजीवन राम, बाबू जगजीवन राम की समाधि स्थल का क्या नाम है? शक्ति स्थल, वीरभूमि, किसान स्थल, समता स्थल। तो ट्वेंटी थ्री का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, ट्वेंटी थ्री का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा समता स्थल। याद कर लीजिएगा जगजीवन राम की समाधि स्थल को क्या नाम है? तो नाम है समता स्थल, ऑप्शन डी हो जाएगा। उसके बाद देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी फोर में है कि ट्वेंटी फोर में चिवंग चिंगम किस पेड़ की गोंद से बनता है? रबर, चीकू, खजूर, यूकलिप्टस। तो ट्वेंटी फोर का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी चीकू, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फाइव जो कि लास्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय डाक दिवस कब मनाया जाता है? तो दिवस से भी आपके प्रश्न बन रहे थे एग्जाम में, तो दिवस से भी आप लोग देख लीजिएगा, वरना मैं आपको करवा दूंगा। आठ मई को, सोलह जनवरी को, दस अक्टूबर को, पाँच जून को। तो ट्वेंटी फाइव का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दस अक्टूबर को राष्ट्रीय डाक दिवस मनाया जाता है, ठीक है। तो ये रहा आज का आप लोग का ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस, जिसमें कि आप लोग को क्या करना है कि जो भी आपका मार्क्स है आप लोग कमेंट सेक्शन में बता देना कि ट्वेंटी फाइव में मेरा कितना आया, ठीक है। तो बस यही कुछ आप लोग को बताना था। अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, और आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें, ठीक है। तो बस मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, all the best.